आप बोर्ड पे ध्यान देना। देखो अभी तक हमने क्या कर लिया था इसमें, अभी तक डिपार्टमेंटल स्टोर के फीचर और डिपार्टमेंटल स्टोर को किस तरीके से बनाया जाएगा और डिपार्टमेंटल स्टोर के एडवर्टीजमेंट सॉरी एडवांटेज और डिपार्टमेंटल स्टोर के लिमिटेशन। इसके बाद हमने क्या देखा था, सेकंड पॉइंट सुपर बाजार, उसके फीचर, डिसएडवांटेज और एडवांटेज। अगला पॉइंट है चेन स्टोर। चेन स्टोर का अगर मैं एग्जांपल दूं तो बहुत सारे ऐसे एग्जांपल है चेन, चेन स्टोर का, लेकिन फेमसली आपने देखा होगा बाटा। बाटा का क्या स्ट्रेटेजी होता है कि सीधा मैन्युफैक्चरर ही होता है ये, और मैन्युफैक्चरर ही अपने आउटलेट ओपन करते हैं, अपने शोरूम, अपने, अपना दुकान ओपन करता है हर जगह पे। और इसका खास बात क्या है, इसका ऑनर एक ही रहेगा, दूसरा नहीं हो सकता ऑनर। और इसमें जो वहां का डेकोरेशन होगा बिल्कुल सेम होगा, जैसे आप बाटा हो गया, फर्स्ट क्राई हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे चेन स्टोर के एग्जाम्पल है जो कि एक ही जैसा दुकान हमेशा ओपन करेगा। तो चेन स्टोर का सबसे पहले अगर मैं बताऊं तो सा-, अ, चेन स्टोर क्या होता है, feature owner all shops is an individual. जितने भी दुकान है, चाहे आपके हजार दुकान हो, लेकिन सबका मालिक एक ही रहेगा, इसमें एक ही ऑनर मैन्युफैक्चरर रहेगा, ठीक है। इसके बाद shop is open every place, जो दुकान है वो हर एक जगह पे ओपन किया जाएगा। आप बाटा का देखोगे तो यहीं आसपास में आपको एरिया में मिल जाएगा, दो तीन शॉप भी मिल जाएगा, इनफैक्ट हर प्लेस में ओपन होता है। There is uniformity in the decoration. Decoration का मतलब रेड कलर वाइट कलर का उनका जिस हिसाब से एक आपको मिलेगा ना स्टोर, उसी तरीके से सारा का सारा आपको स्टोर क्या होगा मिलेगा। इसके बाद क्या है, the shop have an expensive area, और जो दुकान खोला जाता है वो बहुत ही एक्सपेंसिव एरिया में, मतलब ऐसे जगह पे जहां पे उसकी दुकान चल पाए। इसके बाद क्या है, सेल इन 100% कैश, नगद में ही सामान बेचा जाएगा। फ्यू नंबर थिंग सोल्ड, ज्यादा सामान नहीं रखेंगे। बाटा में जाओगे तो आपको सेलेक्टेड ही आइटम मिलेंगे, बहुत सारे आइटम नहीं मिलने वाले आपको। शूज वगैरह देखोगे तो इतनी वैरायटी नहीं मिलेगी जितना कि आप एक्सपेक्टेशन करोगे कि कहीं और मिल जाए मुझे। तो चेन स्टोर के फीचर क्या है, ऑनर कौन होगा, एक ऑनर होगा सबका। नंबर टू फीचर की अगर मैं बात करूं तो ओपन जो होगा आपके एरिया में ओपन मिल जाएगा आपको नियर। नंबर थ्री, प्रोडक्ट का डेकोरेशन जो होता है हर एक स्टोर का, प्रोडक्ट नहीं, हर एक स्टोर का जो डेकोरेशन है वो क्या होगा हमारा, यूनिफॉर्मिटी का मतलब है सेम रहेगा, और एक्सपेंसिव एरिया में होगा और कैश में सेल्स करेगा 100% और बहुत कम थिंग्स यहाँ पे होंगे। तो देखो तो डिपार्टमेंटल स्टोर और आपका उसमें से भी कुछ पॉइंट इसके अंदर कवर है, 100% कैश, ठीक है। इसके बाद अगर मैं एस्टेब्लिशमेंट की बात करूँ तो फिर वही सेम ही पॉइंट, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया। लोकेशन चेक करोगे, फैसिलिटी चेक करोगे, डेकोरेशन, सिंगल प्राइस सिस्टम होता है आपका कि आप चाहे दिल्ली में चले जाओ चाहे मुंबई में चले जाओ, कहीं भी बाटा के शोरूम में जाओगे तो प्राइस एक ही मिलेगा आपको, सिंगल प्राइस सिस्टम। ऐसा नहीं कि वहाँ पे थोड़ा सस्ता यहाँ पे महँगा, ऐसा नहीं होता। इसके बाद advantage fix and selling price, एक आपका सेलिंग प्राइस फिक्स होता है, वहाँ पे ऐसा नहीं होता कि आप थोड़े कम पैसे कर लो ज्यादा कर लो, जो रेट है और उसके ऊपर अगर डिस्काउंट कई बार देखोगे 50% ऑफ 30% ऑफ तो उतना ही मिलेगा आपको, लेना है तो ले, ना ही नहीं लेना तो ना ले आप, वहाँ पे सिंपल होता है। End of middle man, middle man है ही नहीं क्योंकि बाटा मैन्युफैक्चरर है, सारे उसी के दुकान है, तो कोई सेल्समैन नहीं है, कोई मिडलमैन इसमें आपको नहीं मिलने वाला। इजी एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट बहुत इजी हो जाता है क्योंकि उन्हीं के सारे स्टोर हैं मैन्युफैक्चरर के, तो मैन्युफैक्चरर अपने अकॉर्डिंग वहाँ पे क्या करता है, डेकोरेशन करता है, अपने अकॉर्डिंग एडवर्टीजमेंट करता है। गुडविल इन पब्लिक, ऐसे आपका चेन स्टोर का गुडविल जो होता है पब्लिक में बहुत ज्यादा होता है। जैसे बाटा है, बहुत पुरानी कंपनी है, ऐसे आप रिलैक्सो का भी देख सकते हो जो कि बहुत पुरानी कंपनी है, तो इसका क्या होता है, हमारा एक गुडविल अपना बना हुआ रहता है इसका चेन स्टोर में, ठीक है। ऐसे बहुत सारे, जैसे कि रिलायंस में भी कुछ है, रिलायंस ज्वेल्स है, इसका भी क्या है आपका सेम हर जगह डेकोरेशन मिलेगा आपको। टाटा क्रोमा है, वहाँ पे भी सेम डेकोरेशन, तो ये मल्टीपल। लेकिन इसमें फर्क क्या है, रिलायंस ज्वेल्स में तो चलो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, टाटा क्रोमा में वो कहीं और के भी प्रोडक्ट बेचते हैं, लेकिन इस वाले में क्या होगा आपका, ये खुद ही बनाएँगे प्रोडक्ट और खुद ही बेचेंगे। उनपे बाटा शोरूम है तो बाटा का ही आपको टैग लगा हुआ मिलेगा। इसके बाद नियर ऑफ कस्टमर, कस्टमर के बहुत पास में मिल जाता है, इजीली प्रोवाइड हो जाता है। फ्री रिपेयर फैसिलिटी, यहाँ पे रिपेयर फैसिलिटी भी दिया जाता है कि 6 मंथ का वारंटी, 1 ईयर का वारंटी, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है यहाँ पे काम होगा। डिसएडवांटेज में मैंने कुछ चीजें डिलीट नहीं की, सेम रखा मैंने डिसएडवांटेज में जिससे मैंने पहले किया था। ह्यूज कैपिटल लगता है यहाँ पे। नंबर 2, no home delivery, home delivery का ऑप्शन नहीं देते ये, ये न्यू पॉइंट ऐड किया। कॉस्टली गुड्स, गुड्स क्या होता है नॉर्मली महँगा मिलेगा। फियर टू स्मॉल मैन्युफैक्चरर, ऐसे चेन स्टोर को बहुत कंपटीशन करना पड़ता है जो स्मॉल मैन्युफैक्चरर है, बिल्कुल बाटा का जैसे कि आपका कोई भी प्रोडक्ट है उसी के जैसा कॉपी बेच रहे हैं, बाटा बेच रहा है 1000 में, वो बेच रहा है 100 में, तो कहीं ना कहीं तो कस्टमर बोलते हैं यार वो 1000 का दे रहा है 100 का, क्या दिक्कत है, 100 वाले ही ले लेते हैं। तो उसका मैन्युफैक्चरर का फियर रहता है कि एक डर रहता है। Lack of credit facility, credit facility नहीं दे रहा। Heavy loss due to demand, demand की वजह से बहुत नुकसान होता है। तो इस ऐसे शोरूम पे देखोगे ना तो हमेशा 50% ऑफ ही चल रहा होता है। अब मैं गया यहाँ पे भाई 50% ऑफ है, तो 50% ऑफ में एक सेक्शन रख रखा होगा जहाँ पे ओल्ड सारे शूज रखे हुए थे, स्लीपर रखे हुए थे, बोलते सर ये वाले पुराने आर्टिकल हैं, इस पे 50% ऑफ है और ये नए आर्टिकल अभी आए हैं तो इसके ऊपर कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो डिसएडवांटेज देखो लगभग लगभग सेम है। कैपिटल क्या होगा हमारा, ह्यूज कैपिटल रहेगा, नो होम डिलीवरी की फैसिलिटी नहीं है, कॉस्टली गुड्स होगा, मैन्युफैक्चरर स्मॉल मैन्युफैक्चरर से डर रहता है कि हमारा नुकसान ना कर दे और हैवी लॉस होता है यहाँ पे, ठीक है, क्लियर। तो ये था हमारा किसका, चेन स्टोर का। मॉल की मैं बात करूँ तो मॉल में क्या होता है कि आपका सबसे पहले मैं बताऊँ तो big size retail shop, mall और इसमें फर्क क्या है, मॉल के अंदर बेसिकली बहुत सारे आपको मिल जाएँगे, वहाँ पे एक मॉल है वहाँ पे बहुत सारे रिटेलर और हर रिटेलर का अपना अपना मालिक होगा। जैसे मॉल में गए आपको शोरूम मिल गया, एडिडास का मिल गया, नाइका, नाइकी का मिल गया, वुडलैंड का मिल गया, रिबॉक का मिल गया, लिवाइस का मिल गया, अलग अलग पॉइंट्स के हर किसी का अपना अलग अलग मालिक होगा, ठीक है। तो बिग साइज ऑफ रिटेल, वहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट मिल जाएँगे। आपका सेंट्रली लोकेटेड मॉल वहीं पे ओपन होता है, सेंटर देखते हैं कि सारे कस्टमर जहाँ से कनेक्टेड हो पाए। इसके बाद मल्टीपल सर्विस, वहाँ पे बहुत सारी सर्विस है, मोबाइल फोन भी मिल जाएगा आपको, वहाँ पे शूज भी मिल जाएँगे, क्लॉथ भी मिल जाएँगे, इस तरीके के सारी चीजें आपको वहाँ पे, टेलीविजन, सारी चीजें आपको वहाँ पे अवेलेबल होता है नॉर्मली। ऑनरशिप, हर एक मॉल में जितने भी शॉप है उसका ऑनर अपना एक अलग होता है। जैसे आप गए और वहाँ पे मान लेते हैं कि, आ, मोबाइल शॉप सैमसंग का एक स्टॉल लगाया हुआ तो सैमसंग कंपनी का ऑनर होगा उसका मॉल का। ह्यूज इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा लगता है नॉर्मली, क्योंकि किराया ना बहुत महँगा होता है मॉल का। मॉल के बाहर छोटी सी दुकान ओपन करोगे तो पचास पचास हजार एक एक लाख रुपए किराया होता है उसका महीने का। और वैसे पूरी दुकान लेते हैं तो कई का तो पाँच पाँच दस दस लाख रुपए भी किराया रहता है, तो किराया बहुत महँगा होता है और कैपिटल बहुत ह्यूज लगता है इसमें। लार्ज स्केल एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट यहाँ पे लार्ज स्केल पे किया जाता है। तो ये हमारे क्या था, फीचर ऑफ मॉल्स। एडवांटेज बहुत सिंपल से चार पॉइंट है। इजी सिलेक्शन, मॉल में जाओगे आप ब्रांड में लेने जा रहे हो तो आपको पता होगा कि इस ब्रांड के मुझे शूज लेने हैं, इस ब्रांड के कपड़े लेने, तो सिलेक्शन जाओगे भाई ये ये दे दो बस, वहाँ कंफ्यूज नहीं होगे। इजी शॉपिंग, आप शॉपिंग बहुत आराम से कर सकते हो, सारी फैसिलिटी दी जा रही है आपको, credit card, debit card, net banking, सारी फैसिलिटी दी जाएगी, आप इजीली वहाँ पे शॉपिंग कर सकते हो। कैश सेल्स, एक एडवांटेज ये है कि वहाँ पे कैश में सेल्स होगा, सिर्फ क्रेडिट पे नहीं होगा, ये कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से है। मल्टीपल सर्विस, आपको अगर मान लो शूज आपको रिबॉक के पसंद है तो रिबॉक वाले स्टॉल में चले जाओगे, अगर आपको क्लॉथ मान लो जैकेट्स वगैरह वुडलैंड के पसंद है तो वुडलैंड वाले सेक्शन में चले जाओगे, मान लो टी शर्ट आपको लिवाइस के पसंद है तो लिवाइस वाले, इजीली आप आपके माइंड में पहले से रहता है कि ये चीजें लेनी है। डिसएडवांटेज की बात करें, फिर से वही, इसमें बहुत सारा कैपिटल लगता है क्योंकि मॉल में ओपन करोगे तो वहाँ पे खर्चा क्या होगा, ज्यादा होगा। नो क्रेडिट फैसिलिटी, और नॉर्मली यहाँ पे प्राइस क्या होंगे, मॉल में जाओगे सामान लेने तो सामान महँगा मिलेगा सस्ता मिलेगा, तो आपका प्राइस होगा high price. Increase in operating expense, और यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंस का खर्चा बढ़ता है।
अब जितने भी यहाँ पे बिल्डिंग है, मॉल है, इसके अंदर अगर आपने मकान, मान लो एक दुकान खरीद लिया, खरीदने के बाद भी 25 से तीस हजार रुपए आपको देना पड़ेगा हर महीने। उस किस लिए? वहाँ के मेंटेनेंस के लिए, लिफ्ट का मेंटेनेंस हो गया, वहाँ साफ सफाई हो रहा है, इसलिए। तो वहाँ पे आपका दुकान तो है ही है, साथ के साथ और भी आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ता है मेंटेनेंस वगैरह का। तो देखो चेन स्टोर क्या है, चेन स्टोर के फीचर, फीचर क्या है हमारा, एक ऑनर होगा सिंपल, और क्या है हमारा, आपके हर एक प्लेस पे मिल जाएगा शॉप, गुड्स का सिलेक्शन क्या होगा या फिर डेकोरेशन क्या होगा, बिल्कुल सेम रहेगा। The shop have expensive area, ये महँगे एरिया में होता है, हंड्रेड परसेंट कैश, और ज्यादा आपको यहाँ पे सामान नहीं मिलेगा, कुछ सेलेक्टेड मिलेगा। लोकेशन, फैसिलिटी देखो, डेकोरेशन देखो, इसके बाद सिंगल प्राइस सिस्टम आपको फॉलो करना पड़ेगा यहाँ पे। फिक्स एंड सिंगल प्राइस होगा एडवांटेज में, एंड ऑफ मिडलमैन, सीधा मैन्युफैक्चरर का ही सामान बिकेगा, इजी एडवर्टीजमेंट हो जाता है, पब्लिक में गुडविल अच्छा बना हुआ है, नियर ऑफ कस्टमर, कस्टमर के आसपास ही रहता है ये, फ्री रिपेयर फैसिलिटी के छह महीने एक साल जो भी फैसिलिटी दे यहाँ पे मिल जाएगा आपको। डिसएडवांटेज ह्यूज कैपिटल, यहाँ पे भी disadvantage huge capital, no home delivery, और यहाँ पे होम डिलीवरी वाला कॉन्सेप्ट नहीं है। कॉस्टली गुड्स, यहाँ पे भी क्या रहेगा हमारा, कॉस्टली गुड्स रहेगा, महँगा मिलेगा, हाई प्राइस।